जब जब वो अपने अधिकार की बात उठाते हैं उनकी आवाज मुखर होती है तब तब दूसरी और सा धरम का मुद्ध उठा दिया जाता है इससे रोजगार तेहुना सिक्षा तेहुनी है उस मुद्धे को छोड़के अगला जनम सुधार नहीं मिलग जाते हैं कि स्वर्ग कि हां मैं गरीब की बहतरी के लिए सिक्षा के लिए रोजगार के लिए सामाजिक न्याय के लिए चुनाव लगना है तो जनता को तैय करना है कि वो धार्मिक मुद्धों मक के बहकावी में आती है या अपने बच्चों के भविस के लिए उट डालती है करपुरी ठाकुर को जिन कारियों के लिए भारत रतन दिया गया है जब वह विकारिय कर रहे है तो यह थे तो यही लोग उन्हें गाली दे रहे थे करपुरी ठाकुर जी के रास्ते में बार बार रोड़े अटकाए कि उन्हें मुक्वंत्री पद्धक से हटाए गया देश में लंबे समय से यह सामाजिक न्याय की बात उठती रही है तो जिन्हें सामाजिक न्याय का विरोध करने के लिए हमेशा सनातन और हिंदुत और धार्मिक मुद्धे उठाए जाते हैं जब जब दलित पिषड़े वर्ग दवे कुछले वर्ग जो वंचित रहे हैं अजार साल से जब जब दो लगातार बात कर रहे हैं तो क्या लगता है कि राम में करने से राङ्यात सत्ता की बात और कि सामाजिक न्याय की बात है वो भ।डिक संसार की बात है जो सामने हैं उस पर धाना होना चाहिए या जो कल्पना में हैं उस पर ध्यान होने जी अब ये हमारा पिशड़ापन कह लें या बौधिक दिवालियापन कह लें कि हम काल्पनिक बातों में आके अपनी यथार्त इस्थिती से मूँ मोड़ लेते हैं जो जिस मुद्धे से हमारे बच्चों को भविष्ट होना है, इस से रोजगार्त होना, सिक्षत होनी है उस मुद्धे को छोड़के अगला जनम सुधारने में लग जाते हैं कि स्वर्ग में हमारी सीट्स अरक्षित हो जाएगी यह हमें अगले जनम में अच्छा जनम मिलेगा कालपनिक बाते हैं जो यह एक कालपनिक ग्रंथ लिख रखें उन्हें जूटी बातें लिख रखें उनका रट्टा लगाने को विद्धुता कहते हैं विद्धुता या ज्यान से तो मतलब व्यक्ति को जीवन सुधारता हो विद्धुता है लगातार सोशल मेडिया पे ये गोली चलाने गोली चलवाया है मतलब राम विरोधी सपा को राम विरोधी दिखाया जा रहा है तो कैसे नड़ेगी सपा ने गोली चली थी तो कानून के की पुलिस थी, राजी की पुलिस थी गोली चलाने वालों के खिलाप किसी थाने में कोई मुगदमनी कीप tej nia तो गैर कानुनी तक हो किसी भी दर्श्टिकान से गलत नहीं है। सम्वेधानिक और गेरकानुन कें इन्हों ने किया पहली बार तो जबरन आकर एक मस्जिद के अंदर मूर्ती रखी फिर उससे जबर जस्ते गिराया गया कानुन तोड़ा गया उसमा मुकदमेदर जो हुए तो जो गैर समयधानिक काम और गैर कानुनी काम तो इन्हों ने किया गोली चलाने वाले तो समीधान की रक्षा के लिए खड़े थे वो तो सुप्रीम कोट का आदेश था कि बाबरी मस्जिद को नुकसान न पहुंच नहीं देजिया तो पिरतेक शासन का करता वह होता है कानुनिवस्ता पनाई रखना और गैर कानुनी काम न हो लेकिन आज माहोल ऐसा हो गया कि जो समीधान की रक्षा के लिए खड़े थे उन्हें खलनायक बताया जा रहा है और जो कानुन तोड़ रहे थे उन्हें नायक की तरह पेश किया जा रहा है यह देश की जनता को तैकरना कि देश समीधान से कानुन से चलेगा यह भावनाओं से चलेगा आस्था से चलेगा यह राम महोल हुआ है इसमें अगड़ा वर्षक पिछड़ा फिर से हो पाएगा विपक्ष करने में काम्याब होगा जो धरम का मुद्दा उठाते हैं धरम का जो पाखंड परोस्ते हैं वो हमेशा बहुसंक्यक समाज के अधिकार मानने के लिए ही इस तरह के मुद्दे उठाते हैं और ना धरम व्यक्तिकत विशे है निजी विशे है आस्था निजी होती है और हर व्यक्ति अंदर से धरमिक होता है और धरम का जो असली कारिय है उस कारिय को तो यह करते नहीं धरम इखटे होके किसी के उपर हमला कर देना और किसी खिलाब नारे लगाना या नफरत का माहूल पैदा करना धरम नहीं है किसी भी दरश्टी कौन से चेकां नहीं तो यहां अठर्ट करते हुआ चार्च पर कही मसजिद पर दूसरे धरम किसी से लूपर यह तिकाई देता कि दलित हैं या पिछड़ें उनके उपर हमले हो रहे हैं किवल दूसरे धर्म वालों पर नी कि हिंदुओं में भी दलित और पिछड़ों पर जगे जगे हमले हो रहे हैं सब्सक्राइब कर लिए सब्सक्राइब कर लिए कि उन्हें राम के उपर चुनाव लड़ना है और हमारा एजन्डा के हां मैं गरीब की बहतरी के लिए सिक्षा के लिए रोजगार के लिए सामाजिक न्याय के लिए चुनाव लड़ना है तो जन्ता को तैय करना है कि वो धार्मिक करन पूरा देश हो गया है तक तरीका से उसमें बहुजण समाज जो है तो यह कहेंगे पचासी प्र सबाभाट वह समाज है मात्र पंदर प्रशेंट वो समाज है सबंड समाज है तो पूरा देश अगर भगवत करन अगर दिखाई दे रहा है तो दोएजर सबीस में फिर ब नाम कमंडल किया है अब यह अगर हमारे लोग उनके बहकावे में आ गए तो अलग भी से है वरना पिचासी और पंद्राइगी लडाई में कौन जीता गई तो सोचा जा सकता है लेकिन इस लडाई में सर बीजेपी ने बड़ा खेल किया है कि यह कि एक तरफ आदिवाशी मु भारत रतन दिया गया है जब वह कारिय कर रहे हैं तो यही लोग उनके गाली दे रहे थे करपुरी ठाकुर जी के रास्ते में बार बार रोड़े अटकाए कि उन्हें मुखमंत्री पद्द तक से हटाये गया उनके गालियां दी कि उन्हें अपमानित किया गया आज यह मैं समझता हूं कि बहुजनों की जीत है कि इस सरकार को हमारी विरोधी होते हुए भी और हमारे अधिकारों की विरोधी होते हुए भी हमारे नेता को हमारे नायक को भारत रतन देने की गोशना करनी पड़ी है यह हमारी वैचारिक जीत है इस वैचारिक जीत को विवहार में उ होना चाहिए कि बीज्ञ पी मूलताय आरक्षण की विरोधी ओक चाहिए सफनाय कि आश 받고 और सब्कEOल ते हुने की समीक्षा होनी चाहिए और कि घृतार इंडिया घट-पड बहुत जादा हो रहे हैं। समाथ सुधारक होते हैं उनुमें अक्सर मतवेद होते उनुमें वैचारिख भहते होती है थोड़े बहुत मतवेद हैं यह बात आपकी सही है लेकिन हमें उमीद है को अगषां ले को शुनाउव लड़ेंगे तो क्या आप लोग भी ये मानते हैं कि EVM से कहीं न कहीं गरवर हो रहा है अगर गरवर हो रहा है तो समाजवादी पार्टी इसका विरोध क्यों नहीं कर रही है इनने EVM पर बहुत देहर सारे संदे हैं और जो ये सुप्रिम कोट के वकील अभी आंदलन करने उनने कई सबूत भी पेश किये हैं और समाजवादी पार्टी हमेशा बोलती रही है कि EVM से नहीं बैलेट पर से चुना होना चाहिए तो हम इस पक्ष में हटाई जाए और जब लाई गई थी तब भारती जनता पार्टी उसके विरोध में थी भारती जनता पार्टी के एक सांसत जीवियल नर्सेंव राव न किताब लिखी थी इस पर उसकी भूम का अड़वानी जीने लिखी थी और पूरी बीजेपी इसको विरूद करती थी आज बीजेपी क्यों समर्थन में तो क्या बिपक्च सड़कों पर उतरेगा बिल्कुल जरूत पड़ेगी तो अभी तो आंदोलन चल रहा है सड़कों सब्सक्राइब कल भी पर दर सने पूरे देश में और जरूत पड़ाएगी तो पार्टियां भी उत्रेंगी तारी को लाखों में जो है इविम के खिलाफ लोग इकटा हो रहे हैं करीब बता जारा कि पांच अलाक के करीब लोग आएंगे उसमें जो है क्या समझवादी पा सब्सक्राइब को पूरा समर्था एक आखरी सवाल यह है कि बीजेपी ने तो साफ कर दिये को धर्म पर राजनीत कर रही है तो क्या बिपक्ष जो है इंडिया गडवंधन जो है वह जाती जनगड़ना को फिर से एक बार महौल बनाएगा जैसे पहले बनाया था सामाजिक न्याय हमारा प्रमुख मुद्दा रहा है सामाजिक न्याय और समाजवाद में ही इस देश की समस्याओं का हल है तो हम धार्मिक मुद्दे तो बहकाने के लिए लोगों को उल्लू बनाने के लिए उठाए जाते हैं हम इस धार्मिक राजनीती का धरम आधारित र झाल